Next car is M G Z S petrol. Basically इसके भी हाल फिलहाल में बहुत ही सारे स्पाई शॉट्स निकल के सामने आ रहे हैं, तो इस गाड़ी को आप लोग जून 2021 तक इंडियन मार्केट के अंदर पेट्रोल वर्जन के साथ देख पाएंगे। डीजल इसके अंदर कोई भी MG ऑफर नहीं करेगा, सिर्फ पेट्रोल में गाड़ी आपको देखने के लिए मिलेगी। प्राइसिंग रहेगी इसकी लगभग 12 लाख रुपए से लेकर 17 लाख रुपए तक और इसके अंदर आपको दो पेट्रोल इंजन मिलने वाले हैं। एक तो 1.3 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन मिलेगा जो कि 161 bhp बनाएगा 230 न्यूटन मीटर के पीक टॉर्क पे। दूसरा 1.5 लीटर का VTI naturally aspirated petrol engine मिलेगा जो कि 118 bhp बनाएगा 150 न्यूटन मीटर के पीक टॉर्क पे। 5 स्पीड की मैनुअल यूनिट मिलेगी इसके साथ और एक 6 स्पीड की आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी कंपनी ऑफर करने वाली है। जेड एस जो है, मतलब जेड एस पेट्रोल जो गाड़ी रहने वाली है, इसके अंदर आपको सारे ही फीचर्स मिल जाएंगे जौन से आपको जेड एस ई वी के अंदर आते हैं। अब चाहे वो इसके अंदर इंटरनेट इनसाइड इनसाइड वाला फीचर हो, आपके वॉइस कमांड के फीचर हो, या फिर आप लोग मोबाइल फ़ोन से जो फीचर्स कंट्रोल करते हैं कनेक्टेड करके वो सारे, तो ओवरऑल सारी ही चीज़ें इसके अंदर आपको सेम सेम सी देखने के लिए मिलेंगी। बट अगर इसकी प्राइस की बात करी जाए तो इलेक्ट्रिक के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट रह सकता है और राइवल करेगी ये Hyundai Creta और किया सेल्टोस जैसी ज़बरदस्त गाड़ियों के साथ। फीचर्स आप लोगों को पता ही है कि यार MG कितने तगड़े देती है, काफ़ी बड़ी इंफोटेनमेंट स्क्रीन आ जाएगी इसके अंदर, जिसमें आप Android Auto, Apple CarPlay, WiFi, Bluetooth वगैरह अपने जो भी कुछ देखना है, ऑनलाइन कुछ सर्फिंग करना चाहते हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह देखना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप लोग इसके अंदर ऑब्वियसली देख पाएंगे। तो वहाँ पे आपको जेड एस पेट्रोल जो रहने वाली है काफ़ी ज़्यादा मतलब लग सकता है कि हाँ यार क्यों ना अगर एक फ्यूचरिस्टिक गाड़ी चाहिए तो हम इसकी तरफ भी जा सकते हैं। अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं आज की लिस्ट की हमारी नेक्स्ट कार। नेक्स्ट कार आ रही है गाइज होंडा की तरफ से अपना एक जाना माना प्रोडक्ट जिसका नाम सिविक है। हालांकि यार देखो सिविक एक बहुत अच्छी गाड़ी है। पर्सनली अगर मैं बात करूँ इसके अंदर फीचर्स की या फिर लुक्स की, या फिर आप कह सकते हैं कि एक बड़ी सी गाड़ी जो दिखती है बहुत अच्छी है। हर चीज़ में मैं इस गाड़ी में कंप्लेन, मतलब मैं कह सकता हूँ कि किसी भी चीज़ में आप इसमें कंप्लेन नहीं कर पाएंगे, सिवाय एक सेडान है तो ग्राउंड क्लियरेंस का थोड़ा सा पंगा रहता है इंडियन रोड्स के हिसाब से, वरना ऐसा सच देखो सेडान्स का काम यही है कि कम ग्राउंड क्लियरेंस और एकदम गोली की तरह भगती हुई चली जाए।
बाकी होंडा इसके अंदर आप लोगों को एक छोटा सा फेस लिफ्ट देने वाला है जिसमें थोड़ा बहुत इसकी लाइट्स के साथ चेंजेस करे हैं। बट पर्सनली मैं जो भी न्यू स्पाई शॉट्स आए अगर उनके बिहाफ पे बात करूँ तो मुझे तो जो ये करंट वाली आती है यार ये थोड़ी सी ज़्यादा एग्रेसिव लुक वाली लगती है। बाकी 1500 लीटर का इसके अंदर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो नई वाली सिविक आएगी। हालांकि देखो एक फेस लिफ्ट है तो इंजन विंजन के अंदर कोई ऐसा बहुत बड़े चेंजेस नहीं देखने के लिए मिलेंगे, बट थोड़े से जो मेन हाईलाइट्स है वो इसके लुक्स के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो मैंने फोटो अटैच कर ही दिए जो आप लोगों ने देख ही लिए होंगे। बाकी ऐसा सच तो खैर इसके अंदर कोई बहुत बड़े बदलाव है नहीं। अब चलते आगे देख लेते हैं आज।